समय दूरी में ट्रिक नंबर 2 में देखते हैं ट्रिक 2 ट्रिक 2 में है कि यदि कोई व्यक्ति किसी निश्चिक दूरी को U 4 से चल कर T1 समय देर से पहुँचे तो उसी दूरी को अगर वो भी 4 से चलता है तो वो T2 समय क्या हो पहले पहुँच रहा है ठीक है तो इसमें हमें निश्ची दूरी निकालना है आए निकालते हैं और वही जो ट्रिक जो निश्ची दूरी निकलेगा वही हमारा shortcut founder बनेगा ठीक है दोस्तों माना निश्ची दूरी क्या है X ठीक है अगर वहां U स्पिरिट से चलेगा तो क्या करेगा नियत समय जो निश्ची समय मालेजे उससा T रहा होगा तो T रहा होगा तो T रहा होगा लिए उसमें क्या कर रहा हो T2 T1 समय देर से पहुंच रहा है तो T1 यहां एड हुआ है चुकि X, Y, U समय बताता है इसलिए इस समय समय का जिक्र हुआ है अगर यहां समय है यहां भी समय का जिक्र होना चाहिए अगर यहां दूरी है तो इस साइट भी दूरी ही होना चाहिए ठीक दोस्तों तो xyu बराबर क्या होगा t plus t1 होगा उसी बर्गार xyv equal to क्या होगा t minus t2 t minus t2 होगा अब देखिए equation एक और दो को एक दूसरे दर घटाएंगे तो क्या पाएंगे xyu minus xyv equal to यहां घटाएंगे t plus t1 minus t plus t2 t1, t1, tt कट जाएगा t घटाएगा यहांसे x यहांसे क्या होगा यहांसे 1 by u minus 1 by v xyv equal to t1 plus t2 और x कमाण क्या आएगा x कमाण आएगा आपका अब आसको इधर लिखाना क्या बनेगा t1 plus t2 बटा 1 by u plus 1 by v इसको solve करें तो क्या पाएंगे u v bracket में t1 plus t2 बटा 1 by u plus v यह हमारा shortcut formula हुआ अगर हमें कोई निच्ची दूरी निकानना है तो उसका formula क्या हुआ u और v जो इस्पृट से चल रहा है ठीक है और फोर इस्पृट जो हो रहा हुआ उद्वन गुना कीजिए और जो समय है उस समय को गुना कीजिए जो कि एक ठोकर t1 समय देर से पहुंच रहा है और t2 समय पहले पहुंच रहा है नियस समय से ठीक है अब बटा u plus v करेंगे त ट्रीक नमबर 3 में है कि यदि कोई निश्ची दूरी को u चास हम चल रहे है ठीक है और उसी निश्ची दूरी को अगर हम v चास से चलते हैं तो दोनों समय के जो अंतर आएगा वो क्या है t है तो हमें दूरी निकालना है ठीक दोस्तों तो हम लिए सकते हैं x by u minus एक समय होगा अगर किसी निश्ची दूरी को अगर हम x मानते हैं और जो गती हम यूज करेंगे यूज चास से चलेंगे तो x, y, u कोई समय देगा हमें ठीक है तो उसमय कुछ भी हो सकता है बटा x, y, v equal to t एक t दिया है समय कंतर हमें ठीक है समय कंतर t हमें बोला है t लिखे हैं यहांसे x को मल लेंगे तो 1, y, u, 1, y, v, बराबर t और x कमान निका लेंगे तुम्हें क्या लिखे हैं यू, v, into t, बटा v-u, ठीक है दोस्तों यहां आप देख रहे हैं कि u और v और यहां क्या होगया समय का अंतर बटा v-u, मौट देख रहे हैं क्योंकि जो भी दूरी आएगा वो कभी नेगेटिव नहीं होगा इसलेस का जो भी डिफ्रेंस मनों मिलेगा या यह बढ़ा हो या यह छोटा हो ठीक है दोस्तों तो एक पोस्टिट नमबर निकल यहां से क्योंकि जो दूरी होता है वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है इसलिए हम मौट दे रहे हैं पर ठीक दोस्तों तो यह आपका फर्मुला हुआ किसी निश्चीत दूरी को निकालने का दूसरा फर्मुला कि तिसरा फर्मुला जहां पर यू चाल से चले रहा है वी चाल से भी चला रहा है फिर इन दोनों के जो समय लिया गया समय का अंतर जो आ रहा है वो दिया हुआ है ठीक है और वी मैनस यू करेंगे आप उसका मौट लेकर करेंगे तो हमें वह दूरी मिल जाएगा ठीक दोस्तों ट्रीक नमबर ट्रीक नमर 4 में कहा है कि एक व्यक्ति है अपने वास्तिवीक चाल जो कि इसका वास्तिवीक चाल रहा होगा उस चाल से ना चल कर क्या एबटा बी चाल से चल रहा है ठीक है वास्तिवीक चाल कर एबटा बी चाल से वह चलेगा ठीक है तो एक निच्ची दूरी को तो वह न यह समय जो इसका निचे जो समय लगता जिनरली वास्तविक चाल से चल कर उस चाल से टी काई या टी समय देड़ से वह पहुँचता है तो उसके द्वारा वास्तविक चाल से चल कर उस दूरी को तैय करने में लगा समय निकालना है हमें ठीक है माना माना वास्तिविक चाल बराबर वी ठीक है तो नियाद समय क्या हो नियाद समय बराबर मानते हैं कैपिटल टी ठीक है तो दूरी क्या निकलेगा भी इंटू टी ठीक है वी टी यह दूरी है बराबर जब वास्तिविक चाल का एबटा वी गती से चलेगा तो क्या करेगा नियाद समय का टी काई देर से पहुँचेगा यहीक टी समय ज़्जादा लेगा स्मॉल टी बराबर स्मॉल टी ज़्जा समय लेगा ठीक है यह भी एक दूरी है यह भी एक दूरी है ठीक है ठीक है यह दूरी तो सेम ही रहेगा यहाँ वास्तविक चाल से हम दो निकाले है दूरी यहाँ पर क्या है उस वास्तविक चाल का ए बटा भी है क्या इस पिट से हमने चलेंगे तब क्या टी समय ज्यादा लगगा स्मॉल टी स प्लस ए इस्मोल टी बरावा और लिखना अधिका लिख सकता है इसको अगर दोनों साइट उपर नीचे एस डिवाइट करें तो यह होगा तो यही है कि वास्तिविक समय या नियत समय से अगर कुछ चीज निकालना है नियत समय तो क्या फ्रमला हो उसका यह आपका फ्रमला होगा ठीक है यह नियत समय है ती कैपिटल टी नियत समय है इस मोड टी जो है यह बटा भी चाल से चलने पर वास्तिविक चाल से चलने पर जो नियत समय से जो कुछ समय ज्यादा लगा है जो कि टी है यहां पर वो टी है यहां पर है ठीक है धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए इसी तरह की वीडियो ट्राप्ट करने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद झाल